सावेर नगर के पास कायस्थ खेडी गाव में कानहा नदी में आज इक बड़ा हाथसा हो गया जहां मचली पकड़ने के लिए जाल लेकर नदी में उतरे दो लोग डूब गए जिसमें एक तैरकर बाहर निकल गया और दूसरा लापता हो गया कायस्थ खेडी गाव में नदी किनारे पानी के तेज बहाव के चलते हाथसे में 26 वर्षिय युवक विनोध पिता नानुरा मलापता हो गया है जहां ठानप्रभारी संतोष दूधी तहसिलदार तपिश पांडे साइथ प्रोशासनिक दल मौके पर पहुचा और कारवई जारी है पुलिस के मताबिक दो लोग पानी के तेज बहाव के बावजूद नदी में मचली पकड़ने के लिए जाल लेकर उतरे जहां दोनों अपने ही जाल में उलच कर रहे गए जिसमें कमल तैर कर दूसरे किनारे पहुच गया और उसका दोस्त विनोध डूब गया पुलिस के मताबिक रेस्क्यू टीन को सूशना दी गई है बचाव दल नदी में डूबे यूवक को खोजेगा आपको बताना चाहेंगे ही करीब 16 गंटे हुई मूसला धार बारिश के बाद लापरवाही के चलते इस तरह की हाथ से सामने आ रही है लगतार खबरों के लिए बेल आइकन दबाए हमारे साथ चुड़े रहने के लिए खबरगती न्यूज को सब्सक्राइब कीचे यजिवाज सफोलो उस उस फेस्बुक लिए बाद सफोलो उस तविटर और यजिवाज सफवोलो उस फंस फेंस्रगरां